नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Job Luck पर। दोस्तों आज की वीडियो हम बात करेंगे Vidyut vibhag Bharti 2022 के बारे में। जहां दोस्तों फाइनली विद्युत विभाग की ओर से 1512 पदों पर Technical Helper 3rd के नोटिफिकेशन को जारी कर दिया गया है। तो आज के वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे इस वैकेंसी को लेकर कि भाई इसकी योग्यता क्या है, साथ ही एज लिमिट क्या है और साथ ही साथ इसका एग्जाम पैटर्न किस प्रकार से रहेगा, इसका सिलेबस किस प्रकार से रहेगा। तो संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में आपको दी जाएगी। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट की, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में स्थित बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें, जिससे Vidyut vibhag Bharti 2022 से जुड़ी हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन समय रहते आपको मिल सके। दोस्तों विद्युत विभाग की ओर से जयपुर, अजमेर तथा जोधपुर तीनों ही डिवीजन में इस वैकेंसी के पद को निकाला गया है। अगर पद की बात करते हैं तो Technical Helper 3rd इस पद के लिए वैकेंसी दी गई है। साथ ही बात करते हैं अगर वैकेंसीज की तो यहाँ पर जो वैकेंसीज है वो jaipur vidyut vitran nigam limited, साथ ही ajmer vidyut vitran nigam limited और साथ ही Jodhpur Vidyut vitran nigam limited, इन तीनों ही कंपनी में वैकेंसीज को रखा गया है। उसके बाद अगर बात करें डिटेल्स की वैकेंसी की तो यहाँ पर जो JVVNL यानी jaipur vidyut vitran nigam limited में अगर बात करें पदों की तो यूआर यानी जनरल कैटेगरी के लिए 370 पद, एससी के लिए 164 पद, एसटी के लिए 124 पद, बीसी के लिए 216 पद, एमबीसी के लिए 51 पद और ईडब्ल्यूएस के लिए 103 पदों पर इस वैकेंसी को निकाला गया है। साथ ही सहरिया में यहाँ पे टोटल 7 पद हैं। उसके बाद एक्स सर्विसमैन के यहाँ पर छियासी प्लस एक सौ उनतीस पद हैं और साथ ही आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन के 21 पद हैं और साथ ही पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के 42 पद हैं। Jaipur Vidyut vitran nigam limited में टोटल 1035 पदों पर ही वैकेंसी रहेगी। उसके बाद Jodhpur Vidyut vitran nigam limited में जनरल के 135 पद हैं, एससी के 59 पद हैं, एसटी के 44 पद हैं, बीसी के 77 पद हैं, एमबीसी के 18 पद हैं, ईडब्ल्यूएस के 37 पद हैं और सहरिया के 0 पोस्ट रखी गई हैं। उसके बाद एक्स सर्विसमैन के 111 प्लस 44 पद हैं और साथ ही आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन के 7 पद हैं। उसके बाद पीडब्ल्यूडी के 15 पद हैं, यानी टोटल 370 पदों पर ये वैकेंसी आपके Jodhpur Vidyut vitran nigam limited की ओर से रखी गई है। ध्यान दें फ्रेंड्स, ये जो वैकेंसीज मैंने आपको बताई वो नॉन टीएसपी एरिया की, यानी नॉन टीएसपी एरिया में केवल जयपुर तथा Jodhpur Vidyut nigam limited की ओर से वैकेंसीज रखी गई हैं।
उसके बाद बात करें अगर टीएसपी एरिया की, तो टीएसपी में यहाँ पर ajmer vidyut vitran nigam limited की ओर से जनरल के 41, एससी के 4, एसटी के 35, एक्स सर्विसमैन के 10, आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन के 1 और पीडब्ल्यूडी के 4 पद, यानी टोटल 80 पदों के लिए वैकेंसी रहेगी। और साथ ही Jodhpur Vidyut vitran nigam limited की ओर से भी टीएसपी एरिया के लिए जनरल के 14, एससी का 1, एसटी के 12, एक्स सर्विसमैन के 3, आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्स पर्सन के 0 और पीडब्ल्यूडी के 2 पद, यानी टोटल 27 पदों पर यह वैकेंसी आपकी रहेगी। यानी टोटल कुल मिला के बात करूं तो नॉन टीएसपी एरिया के जो हैं वो आपके चौदह सौ पंद्रह, चौदह सौ पाँच पदों पर और साथ ही टीएसपी एरिया के 107 यानी टोटल 1512 पदों के लिए बम्पर वैकेंसी आपके निकाली गई है। Then friends बात करते हैं अगर इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी शैक्षणिक योग्यता की, तो आप आरबीएसई या सीबीएसई से टेंथ पास होनी चाहिए, तब आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि आपके सेकेंडरी यानी टेंथ करने के साथ ही आपको आईटीआई कोर्स किया हुआ होना चाहिए, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। मैं फिर से स्पष्ट कर दूं कि यहाँ पर आपके टेंथ पास होनी चाहिए, वो चाहे आरबीएसई से या फिर सीबीएसई से हो, कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ आपने आईटीआई कर रखी होनी चाहिए, वो आईटीआई आपके एनसीवीटी यानी नेशनल से हो सकती है या फिर एससीवीटी यानी स्टेट से हो सकती है या फिर एनएससी से भी होगी तब भी चलेगा। इसके अतिरिक्त यदि आपने टेंथ के साथ ऐसा कोई इक्विवेलेंट यानी समकक्ष कोर्स कर रखा है जो कि इन फॉलोइंग ट्रेड्स में, जैसे कि electrician, lightsman, SBA, wireman, power electrician, इनमें से किसी ट्रेड में कर रखा है तब भी आप आवेदन के पात्र हैं। ध्यान दें, टेंथ होना अनिवार्य है और टेंथ के साथ में आईटीआई या फिर अन्य कोई कोर्स जिसमें कि इन ट्रेड्स में आपने योग्यता ले रखी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। खाली टेंथ वाले आवेदन नहीं कर पाएंगे। Then friends बात करते हैं अगर एज लिमिट की, तो इसमें आपकी जो कम से कम एज है वो 18 वर्ष और साथ ही अधिकतम एज 28 वर्ष दी गई है। बेस डेट की बात करूँ तो 1/1/2023 को बेस डेट माना गया है, यानी 1/1/2023 को आपकी कम से कम उम्र 18 वर्ष और साथ ही अधिकतम 28 वर्ष होनी चाहिए, तभी आप आवेदन के पात्र होंगे। वैसे फ्रेंड्स एज में यहाँ पर आपको आरक्षण यानी रिलैक्सेशन दिया जाएगा, जैसे कि 5 ईयर का रिलैक्सेशन आपके जो ST, backward classes, non creamy layer, BC, NCL और साथ ही मोर बैकवर्ड क्लासेस जो भी हैं एमबीसी, एनसीएल या फिर ईडब्ल्यूएस इत्यादि कैटेगरीज या फिर एससी कैटेगरीज, इन सभी को 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। किसमें? अधिकतम एज में, यानी 28 में आप 5 ऐड कर सकते हैं अगर आप इनमें से किसी एक कैटेगरी में आते हैं।
उसके बाद फ्रेंड्स जो डिसेबल कैंडिडेट्स हैं उनको भी पाँच ईयर की यहाँ पे छूट दी जाएगी। और उसी के साथ एक्स सर्विसमैन जो भी हैं वो 50 इयर्स तक के भी हैं तब भी आवेदन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अन्य वैकेंसीज में जिस प्रकार से आपको एज में रिलैक्सेशन दिया जाता है इस वैकेंसी में भी दिया जाएगा। वैसे इसकी एज लिमिट देखी जाए तो अपर एज यहाँ पर 28 इयर्स हैं, इसका आपको ध्यान रखना है। अन्य वैकेंसीज में ये ज़्यादा होती है। Then friends salary की बात करें तो आपके जो ट्रेनिंग पीरियड है उसमें आपको तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये और उसके बाद आपके उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ लेवल फोर की सैलरी रहेगी। Then बात करें अगर इसके सिलेक्शन प्रोसेस यानी एग्ज़ाम पैटर्न की, तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपका जो एग्ज़ाम होगा वो दो फेज में होगा, एक प्री एग्ज़ाम होगा और साथ ही एक मेन एग्ज़ाम होगा। ध्यान दें कि ये एग्ज़ाम आपके ऑनलाइन मोड में होगा और उसी के साथ फ्रेंड्स आपका जो ये एग्ज़ाम है इसमें जो प्री एग्ज़ाम है वो केवल और केवल शॉर्ट लिस्टेड करने के लिए होगा, यानी प्री एग्ज़ाम के जो पहला एग्ज़ाम आपका होगा उसके मार्क्स आपके फाइनल मेरिट में नहीं जोड़े जाएंगे, इस बात का आपका विशेष ध्यान रखना है। और उसके बाद आपका जो मेन एग्ज़ाम होगा उसी से आपकी फाइनल मेरिट तय की जाएगी। Then friends बात करें आगे तो इस प्री एग्ज़ाम में टोटल आपके फोर पार्ट्स में पेपर को डिवाइड किया जाएगा जो कि ऑनलाइन मोड में आपके होने वाला है। इसमें आपके एलिमेंट्री मैथ्स तथा जनरल साइंस के 10 क्वेश्चन जिनकी 10 मार्क्स, उसके बाद current affairs, geography and natural resources, agriculture, economics development, history, culture of Rajasthan, इसके 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के। उसके बाद current affairs, geography and natural resources, agriculture, economics development, history, culture of India and world, ये आपके पांच क्वेश्चन पांच मार्क के। उसके बाद technical knowledge and skill based on syllabus, ITI, NSC in trades concert, ये 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, यानी टोटल आपके 100 क्वेश्चन होंगे जो कि आपके 100 मार्क्स के निर्धारित किए जाएंगे। इन 100 क्वेश्चंस को करने के लिए आपको 120 यानी 120 मिनट यानी 2 घंटे का समय दिया जाएगा। एक बात और गांठ बांध ले कि इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है, साफ और स्पष्ट किया गया है। तो सारे के सारे क्वेश्चंस अटेंड करने हैं, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। उसके बाद बात करें मेन एग्जामिनेशन की, तो मेन एग्जामिनेशन जो आपके होगा वो दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, पहला जनरल अवेयरनेस, दूसरा टेक नॉलेज एंड स्किल का। इसमें आपके इस प्रकार से पेपर को डिवाइड किया जाएगा और प्रत्येक के इस प्रकार से क्वेश्चंस रहेंगे। आप चाहें तो इस डिस्प्ले का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। 150 मार्क्स होंगे, 150 क्वेश्चन होंगे और इनको भी सॉल्व करने के लिए आपको केवल 120 मिनट यानी 2 घंटे का समय दिया जाएगा। और ध्यान दें कि यही मेन एग्जाम आपकी अंतिम मेरिट तय करेगा। एक बात और मैं यहाँ पे स्पष्ट कर दूं कि जो प्री एग्जामिनेशन होगा उसमें जो कैंडिडेट्स हैं वो पदों की संख्या के 10 गुना यानी 1512 पद हैं तो करीब 16,000 कैंडिडेट्स को पास किया जाएगा मेन एग्जामिनेशन के लिए। और उसके बाद मेन एग्जामिनेशन के बाद आपकी फाइनल मेरिट तय की जाएगी।
आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन नौ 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 दो दो हज़ार बाईस यानी नौ फरवरी से कर सकते हैं। अंतिम दिनांक आपके 28 फरवरी 2022 रखी गई है। और वैसे भी विद्युत विभाग की भर्ती की एप्लीकेशन फ़ीस तो बहुत ही हाई होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं, जो भी जनरल कैटेगरी के बंदे हैं जिनकी फैमिली इनकम ढाई लाख रुपए और अधिक है, उनके लिए बारह सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है। साथ ही अन्य कैंडिडेट्स जिनकी फैमिली बैकग्राउंड ढाई लाख रुपए से कम कमाता है या फिर ओबीसी, एसटी, एमबीसी इत्यादि किसी कैटेगरी से वो बंदा आता है तो उसके लिए एक हज़ार रुपये इंक्लूडिंग जीएसटी फीस रखी गई है। इसका ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार से फिल करना है, साथ ही फीस को किस प्रकार से भरना है, इसका अलग से एक वीडियो Job Luck द्वारा आपको उपलब्ध करवाया जाएगा 9 फरवरी 2022 की डेट में। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में स्थित बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिए ताकि उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल सके। तो फ्रेंड्स, ये थी आपकी detailed advertisement of requirement on post technical third पर। इसमें यदि आपको कोई संदेह है, शंका है, किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में या फिर मेरी इंस्टा आईडी Job Luck ऑफिशियल पर फॉलो कर मुझे मैसेज कर सकते हैं। निश्चित ही आपके उस डाउट को क्लियर किया जाएगा। वीडियो यदि अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।